Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all must be doing well. हाल ही में Previous Year Question Series में हमने आपके UGC NET Paper-1 से रिलेटेड 2022 एंड 2023 में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उससे रिलेटेड 14 क्लासेस में 200 के अप्रॉक्स क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए थे और इसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए अब हम आपके जून 2023 में यानी हाल ही में जो आपका UGC NET exam हुआ है उससे related Previous Year Questions practice करेंगे। और आज की ये Class-1 है जून PYQ से रिलेटेड और आगे की कोई भी क्लास अगर आप लोग मिस नहीं करना चाहते हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपका मिस ना हो। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं अपने आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर 1 कहता है communication about communication is called, यानी संचार के बारे में संचार को क्या कहा जाता है। कम्युनिकेशन नैरेटिव कहेंगे, कम्युनिकेशन ओवरले या फिर मेटाकॉग्निशन या फिर मेटा कम्युनिकेशन। यहाँ पर हम जितने भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे वो मिक्स क्वेश्चंस होंगे, उसमें Research Aptitude भी होगा, Teaching Aptitude भी, कम्युनिकेशन भी, मतलब जून में जिस भी टॉपिक से आपके जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सबको हम डिस्कस करेंगे। DI को हम अलग से प्रैक्टिस करेंगे। तो इसमें आपको हमें बताना है कि इसमें आपका सही आंसर क्या होगा। तो देखो, कम्युनिकेशन नैरेटिव नहीं होगा, कम्युनिकेशन ओवरले भी नहीं होगा, मेटा कम्युनिकेशन होगा या मेटा कॉग्निशन होगा। तो देखो यहाँ पर बात हो रही है कम्युनिकेशन की, तो कम्युनिकेशन नैरेटिव यानी कि कम्युनिकेशन को नैरेट करना, उसका वृत्तांत देना, ये बिल्कुल नहीं होगा। कम्युनिकेशन ओवरले ये भी बिल्कुल नहीं होगा। और जो आपने पढ़ा होगा मेटाकॉग्निशन, मेटाकॉग्निशन मैंने आपको समझाया था, उसके स्टेप्स भी बताए थे, उसके डायमेंशन भी बताए थे, वो है कॉग्निशन से रिलेटेड, यानी cognition about cognition, thinking about thinking, वो हम देखते हैं मेटाकॉग्निशन में। उसी तरीके से हमारा होता है मेटा कम्युनिकेशन, जिसमें हम कम्युनिकेशन अबाउट कम्युनिकेशन, कम्युनिकेट करते हैं किसके बारे में, कम्युनिकेशन के बारे में, हम बात करते हैं किसके बारे में, बातचीत के बारे में, वो हमारा क्या होगा, मेटा कम्युनिकेशन। अगर आप लोगों ने मेटा कॉग्निशन अच्छे से समझा था तो आप उससे रिलेट कर कर इसका आंसर सही लगा देते, इसका आंसर होगा आपका मेटा कम्युनिकेशन। जैसे मेटा कॉग्निशन में हम अपनी थिंकिंग प्रोसेस के बारे में थिंक करते हैं, उसी तरीके से मेटा कम्युनिकेशन में हम अपने कम्युनिकेशन प्रोसेस के बारे में कम्युनिकेट करते हैं। इसीलिए यहाँ सही आंसर हो जाएगा आपका option number 4। Next question, which of the following type of variables would have a true zero point. यहाँ पर इस जो मेजरमेंट स्केल्स हैं आपके Research Aptitude में, उससे रिलेटेड ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और इसमें पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा होगा जिसमें कि ट्रू ज़ीरो पॉइंट प्रेजेंट होगा? नॉमिनल होगा, ऑर्डिनल होगा, इंटरवल होगा या रेशो होगा। बहुत बार ये चारों जो स्केल आपके सामने है मेजरमेंट स्केल्स, इनकी जो क्रोनोलॉजी है यानी कि इनका जो सीक्वेंस है यानी लोअर टू हायर ऑर्डर, ये भी पूछा जाता है। तो वो भी आप लोगों को याद रखना है कि जो सबसे लोअर होता है वो होता है नॉमिनल, उसके बाद आता है ऑर्डिनल, उसके बाद आता है इंटरवल और उसके बाद आता है रेशो। तो अगर लोअर टू हायर की बात की जाए तो आपका आंसर होना चाहिए नो आई आर. इसको आप कैसे याद रख सकते हो? No I R. No I R से आप याद रखोगे, ये होता है फर्स्ट, ये होता है सेकंड, ये थर्ड एंड फोर्थ। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि हायर टू लोअर, तो आपको फिर उल्टा चलना पड़ेगा, पहले आएगा ratio, then interval, then ordinal और उसके बाद आएगा नॉमिनल। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है क्योंकि इनका सीक्वेंस भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया है कि ज़ीरो पॉइंट कहाँ प्रेजेंट होगा। तो मैंने मेज़रमेंट स्केल से रिलेटेड आप लोगों को बहुत अच्छे से सारे मेज़रमेंट स्केल्स अच्छे से समझाए थे। वहाँ पर मैंने आपको समझाया था कि जो हमारा रेशो स्केल होता है, जैसे मैंने अभी बताया, ये सबसे हायर लेवल का स्केल होता है और इसी में हमारा एब्सोल्यूट ज़ीरो पॉइंट प्रेजेंट होता है क्योंकि ये सबसे हाईएस्ट लेवल है और इसी के बारे में बात की गई है एब्सोल्यूट ज़ीरो की रेशो में। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। ये हैं आपके चार measurement scales, nominal, ordinal, interval and ratio. ये जो इनका सीक्वेंस है ये है लोअर टू हायर, यानी इसको आप कैसे याद रखोगे? नो I R से याद रखोगे अगर आपसे ये कहा जाता है कि लोअर टू हायर लगाई। नॉमिनल का मतलब होता है कि सिर्फ और सिर्फ आप क्लासीफाई कर देते हो चीज़ों को, सिर्फ और सिर्फ क्लासिफिकेशन आप चीज़ों का दे देते हो। जैसे कि अगर मैं जेंडर की बात करती हूँ, अगर मैं आपसे कहती हूँ जेंडर को क्लासीफाई कीजिए, तो आप एक कर दोगे मेल, एक आप कर दोगे फीमेल और एक आप कर दोगे अदर्स या फिर ट्रांसजेंडर। ओके, अदर्स या फिर ट्रांसजेंडर। तो ये हो जाएगा जेंडर का क्लासिफिकेशन, जिसमें आप सिर्फ नाम दे देते हो, जिसमें आप सिर्फ क्लासीफाई कर देते हो, वो होता है हमारा नॉमिनल स्केल। उसके बाद आता है ऑर्डिनल स्केल। ऑर्डिनल स्केल में क्या होता है कि जो चीज़ें आपने, जो भी चीज़ें आप क्लासीफाई कर सकते हो उनको एक ऑर्डर भी देना पड़ेगा आपको। जैसे कि अगर मैं आपसे कहती हूँ कि हमारे सोसाइटी में तीन कैटेगरी होती हैं, एक होते हैं हायर लेवल के लोग, एक होते हैं मिडिल क्लास लोग और एक होते हैं लोअर कैटेगरी के लोग। तो यहाँ पर अगर आप हायर, मिडिल एंड लोअर, अगर आप एक हायरार्की बनाते हो, आप एक ऑर्डर में अगर चीज़ों को लगाते हो, लोअर टू हायर या फिर higher to order, higher to lower, तो उस, उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्डर। यानी कि एक ऑर्डर में अगर आप अरेंज, अरेंज करते हो चीज़ों को, तो इसमें क्या होता है, नॉमिनल में सिर्फ और सिर्फ आप कैटेगराइज करते हो, चीज़ों को नाम देते हो। ऑर्डिनल में आप एक प्रॉपर ऑर्डर देते हो, जैसे कि एक होते हैं बहुत अमीर, एक होते हैं उनसे छोटे, और एक होते हैं बिल्कुल, और एक होते हैं गरीब परिवार। उस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हो। थर्ड होता है हमारा इंटरवल स्केल। इंटरवल स्केल में क्या होता है, नॉमिनल और ऑर्डिनल इन दोनों स्केल्स की खूबियाँ होती हैं इंटरवल स्केल में। नॉमिनल स्केल की सारी खूबियाँ होंगी ऑर्डिनल के अंदर, और इंटरवल में इन दोनों की सारी खूबियाँ होंगी। ऐसे ही रेशो में इन तीनों स्केल की सारी खूबियाँ होंगी। इस तरीके से भी आपको याद रखना है, सारी चीज़ें आपको अंडरस्टैंड करनी है अच्छे से। तो हमारा जो इंटरवल स्केल होता है उसमें ऑर्डिनल और नॉमिनल दोनों स्केल्स की क्वालिटीज़ होती हैं, उसमें ऑर्डर भी दिया होता है प्रॉपर, और उसमें हम क्लासीफाई भी करते हैं चीज़ों को, और उसमें प्रॉपर इंटरवल भी होते हैं। अगर आपको डिटेल में समझना है तो आप प्लीज़ उस क्लास को ज़रूर देखना, रिसर्च एप्टीट्यूड की प्लेलिस्ट में आपको वो क्लास मिल जाएगी। मैंने बहुत ईजी एग्जाम्पल्स की हेल्प से आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझाई थी। रेशो इसको स्केल जो होता है वो सबसे हाईएस्ट लेवल का स्केल होता है। यहाँ पर इन तीनों की क्वालिटीज़ आ जाती हैं और उसके साथ ही एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट भी प्रेजेंट होता है। देखो नॉमिनल स्केल में a scale that categorize item, ये सिर्फ और सिर्फ कैटेगराइज करता है आइटम को, जैसे मैंने जेंडर का एग्जाम्पल लिया। ऑर्डिनल स्केल में क्या होगा, a scale that categorize and rank, यहाँ पर कैटेगराइज भी किया जाएगा और रैंक ऑर्डर भी दिया जाएगा। तो जहाँ पर भी रैंक ऑर्डर की बात आ जाए, ये आपका कीवर्ड है, ये किससे रिलेटेड होगा, ऑर्डिनल स्केल से, क्योंकि बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। अगर रैंक लिखा हुआ है तो आपको समझ जाना है कि यहाँ पर बात हो रही है ऑर्डिनल स्केल की, और सिर्फ कैटेगराइज या क्लासिफिकेशन की बात आ रही है, कैटेगराइजेशन या फिर क्लासिफिकेशन, तो वो होगा आपका नॉमिनल। कीवर्ड्स भी आप लोग साथ में नोट करते रहा कीजिए। अब इंटरवल स्केल में क्या होता है, स्केल दैट कैटेगराइज, ये कैटेगराइज भी करता है एंड रैंक, रैंक ऑर्डर भी करता है एंड हैज़ इक्वल इंटरवल, दो चीज़ों के बीच में इक्वल इंटरवल की बात करता है हमारा इंटरवल स्केल। इसी तरीके से जो हमारा रेशो स्केल होता है वो चीज़ों को कैटेगराइज भी करता है, उसमें रैंक ऑर्डर भी होता है, यानी कि नॉमिनल की भी खूबियाँ होती हैं, ऑर्डिनल स्केल की भी खूबियाँ होती हैं, इक्वल इंटरवल भी होता है, यानी कि इंटर इंटरवल स्केल की भी सारी खूबियाँ होती हैं, उसके साथ ही एक ए ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट भी प्रेजेंट होता है। ओके, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है इससे रिलेटेड। अब कैसे प्रेजेंट होता है कैसे नहीं होता है, इसके लिए आप डिटेल में उस क्लास को देख लेना, वरना ये क्लास बहुत लंबी हो जाएगी। हम लोग यहाँ पर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपको समझ आ गया होगा। अब, अब हम देखते हैं अपना third question, which of the following statements are so related that if one of them is true the other must be false even though both of them can be false. यानी इन चारों में से आपको ये बताना है निम्नलिखित में से कौन-कौन से कथन आपस में इस प्रकार से रिलेटेड हैं कि यदि एक सत्य हो, अगर एक सच है तो दूसरा अवश्य ही गलत होगा।
यद्यपि दोनों गलत हो सकते हैं, साथ में दोनों गलत हो सकते हैं, मतलब आपको इन चारों में से वो दो जोड़े चुनने हैं जो कि साथ में अगर एक ट्रू है तो एक फॉल्स होगा, लेकिन वो दोनों साथ में फॉल्स हो सकते हैं, even though both of them can be false. अब ये आपका जो क्वेश्चन है ये है स्क्वायर ऑफ अपोजिशन से रिलेटेड, और मैंने आपको बताया था स्क्वायर ऑफ अपोजिशन से आपको जब भी कोई क्वेश्चन पूछा जाता है आपको ये ड्रॉ कर लेना है हमारा ए ई आई एंड ओ। ये तो आप सभी को आ गया होगा, मैंने बहुत बार समझा दिया है आपको। ए का मतलब होता है ऑल, ई होता है नो, सम का मतलब होता है आई और ओ का होता है सम नॉट। ठीक है, अब ए जो है मैंने आपको बताया था ए और ओ आपस में होते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी, ई और आई आपस में होते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी, एंड ए और ई जो होते हैं ये होते हैं आपस में कॉन्ट्रेरी। कॉन्ट्रेरी का मतलब है कि अगर ये ट्रू है तो ये फॉल्स होगा, मतलब आपस में एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, अगर एक ट्रू है तो एक फॉल्स होगा। ये दोनों साथ में फॉल्स तो हो सकते हैं लेकिन साथ में कभी भी ट्रू नहीं हो सकते जो कॉन्ट्रेरी हैं। और कॉन्ट्रेरी क्या है हमारे ए ऑल और ई नो। अब यहाँ पर देखिए ए ऑल वाला केस कहाँ पर है, ये है all adults are far sighted, ये मिल गया। अब नो का केस देखिए कहाँ पर है, no adults are far sighted, B answer क्या हो गया हमारा, बी एंड सी कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर फोर में, और इसीलिए हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर। कैसे होगा, आपको मैंने बताया कि ये जो ए ई आई ओ होते हैं इसमें जो हमारा ए और ई होता है ये दोनों आपस में कॉन्ट्रेरी होते हैं, ये दोनों आपस में एक ट्रू होगा तो एक फॉल्स होगा, लेकिन साथ में ये कभी भी ट्रू नहीं हो सकते, बट क्या हो सकते हैं, साथ में फॉल्स हो सकते हैं। ओके, अगर इस चीज़ की आप गहराई जानना चाहते हो कि ऐसा क्यों होता है तो उसके लिए आपको स्क्वायर ऑफ अपोजिशन की क्लास देखनी पड़ेगी। अब हम देखते हैं आज का फोर्थ क्वेश्चन, ये है पोर्टफोलियो से रिलेटेड, यानी टीचिंग एप्टीट्यूड से related. Portfolio assessment consist of, portfolio assessment के बारे में यहाँ पर बात की गई है। पोर्टफोलियो असेसमेंट किस किस चीज़ को अपने अंदर कंसिस्ट करता है। Prohibit collaboration among teachers and students during the assessment process. देखो इस इन क्वेश्चंस के आंसर आपको ऐसे करने हैं कि पहले वीडियो को पोस्ट करना है, खुद से आंसर लगाना है, खुद से आंसर लगाइए, उसके बाद देखिए कि मैं क्या आंसर बताती हूँ। पहले खुद देखिए इसका आंसर क्या होगा, सिर्फ सुनना नहीं है। प्रोहिबिट कोलेब्रेशन एमंग यानी कि मूल्यांकन प्रक्रिया के दौरान शिक्षकों एवं विद्यार्थियों के बीच सहयोग का निषेध। क्या ऐसा होता है कि असेसमेंट प्रोसेस के दौरान जो टीचर्स और स्टूडेंट्स हैं उनके बीच कोई कोलेबोरेशन नहीं होता पोर्टफोलियो असेसमेंट में? जी नहीं, ऐसा नहीं होता। Addressing the students achievement only, क्या पोर्टफोलियो जो है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे विद्यार्थियों की उपलब्धियों पर ध्यान देता है, क्या ऐसा होता है?
सी कहता है engaging the students in assessing their progress and establishing ongoing learning goals, यानी कि विद्यार्थियों को उनकी प्रगति के मूल्यांकन में तथा जारी अधिगम लक्ष्यों को स्थापित करने में शामिल करना। तो देखो ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि इंगेज करता है ये स्टूडेंट्स को इन एसेसिंग, एसेस करने में उनका प्रोग्रेस एंड इस्टेब्लिश करता है उनका ऑनगोइंग प्रोसेस लर्निंग गोल्स को अचीव करने का, ये इस्टेब्लिश करने का। डी कहता है provide students opportunities to reflect upon feeling about learning, यानी कि स्टूडेंट्स को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है वो ताकि वो लर्निंग को फील कर सकें। Link assessment and teaching to learning, यानी कि मूल्यांकन एवं शिक्षण का अधिगम से संबंध करना। ये तीनों ही अगर आप स्टेटमेंट ठीक से पढ़ोगे, सी डी एंड ई, ये तीनों ही पॉजिटिव स्टेटमेंट है और बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। लेकिन देखो फर्स्ट और जो सेकंड स्टेटमेंट है आपका वो क्या कह रहा है, देखो प्रोहिबिट, ये निगेटिव वर्ड आ गया शुरू में ही कि टीचर और विद्यार्थी के बीच कोई सहयोग नहीं होगा, तो ये हो जाएगा आपका रॉन्ग। बी है addressing the students achievement only, यानी कि केवल विद्यार्थियों की उपलब्धियों पर ध्यान देना, ऐसा नहीं होता क्योंकि पोर्टफोलियो असेसमेंट में सिर्फ आपकी अचीवमेंट नहीं होती, बाकी की जितनी एक्टिविटीज़ होती हैं उनको भी शामिल किया जाता है। पोर्टफोलियो का देखो मतलब क्या होता है, आपका भी अपना पोर्टफोलियो है। पोर्टफोलियो होता क्या है, पोर्टफोलियो होता है कि आपने बचपन से लेकर अब तक जितनी भी पढ़ाई की है, जो भी उपलब्धियां हासिल की हैं, उसकी जो आपके पास एक मोटी सी फाइल होगी ना, उसी फाइल को आप कहते हो पोर्टफोलियो। उसमें आपके सर्टिफिकेट्स भी होंगे, आपकी ग्रेजुएशन की, पोस्ट ग्रेजुएशन की मार्कशीट भी होंगी, तो वो सारी चीज़ें मिलाकर जो आपका ओवरऑल जो भी आपने एक्टिविटीज़ की हैं, जो भी आपने कलेक्ट किया है अपनी मेहनत से, वो सब क्या कहलाता है आपका पोर्टफोलियो। ओके, तो ये यहाँ पर आपका जो ए और बी है वो हो जाएगा रॉन्ग और सी डी ई हो जाएगा सही, और इसीलिए आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल correct answer. Next question, which of the following statement is equivalent to the following statement? All philosophers are non conservatives. इसका आपको बताना है इक्विवेलेंट। तो देखो इक्विवेलेंट जो लॉजिकल इक्विवेलेंट है उसके बारे में मैं जो Previous Year Question Series हमने अभी कंप्लीट की है उसमें मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आपको करवाए थे और उसमें मैंने आपको बताया था कि जब भी लॉजिकल इक्विवेलेंट या इक्विवेलेंट से क्वेश्चन आता है तो आपको याद रखना है Conversion, ऑब्वर्जन एंड कॉन्ट्रापोजिशन, जिसको मैंने बहुत ही अच्छे से समझाया था आप लोगों को कि या तो देखो जिस तरीके से ये लिखा हुआ है all philosophers are non conservatives, अगर आपको ऐसे ही आप ऐसे ही सोचोगे कि इसका इन चारों में से इक्विवेलेंट कौन सा होगा तो माइंड कंफ्यूज हो जाएगा, आप आंसर नहीं कर पाओगे। इसका सही आंसर निकलेगा आपका ऑब्वर्जन और Conversion का जो प्रोसेस होता है उसके थ्रू, जो उसका कॉन्सेप्ट होता है ऑब्वर्जन और Conversion का, वो क्या होता है। देखो यहाँ पर कौन सा केस है हमारा, all philosophers are non conserve conservatives. देखो और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ये नो फिलोसफर्स आर कंजर्वेटिव्स, ये होगा इसका इक्विवेलेंट। क्यों होगा, तो देखो मैंने आपको बताया था कि अगर ये लिखा हुआ है नो ए R B. अगर ये स्टेटमेंट आपका लिखा हुआ है, नो फिलोसफर्स आर कंजर्वेटिव्स लिख रहा है, तो आप इसको ऐसे मान लीजिए नो ए आर बी अगर स्टेटमेंट है, इसका अगर हमें क्या करना है, इसको अगर हमें इसका इक्विवेलेंट देखना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले हमें इसकी क्वालिटी चेंज करनी पड़ेगी। नो का क्या करना पड़ेगा, यूनिवर्सल निगेटिव है नो, इसको यूनिवर्सल पॉजिटिव बनाना पड़ेगा। हम नो का कर देंगे ऑल, बाकी सारी चीज़ें ऐसे ही रहेंगी, ए ऐसे ही रहेगा, आर ऐसे ही रहेगा, और जो हमारा प्रेडिकेट होता है बी, उसको हम कॉन्ट्राडिक्ट कर देते हैं, उसको हम क्या कर देंगे, नॉन बी, ये होता है कॉन्ट्राडिक्ट। तो इसका जो लॉजिकली इक्विवेलेंट क्या होगा वो ये होगा, नो ए आर बी का लॉजिकल इक्विवेलेंट होगा all A R non B. ये होता है ऑब्वर्जन। अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये लिख रहा है नो फिलोसफर्स आर कंजर्वेटिव्स, यानी नो ए आर बी, इससे कनेक्ट कीजिए। और उसका क्या किया हमने, नो का ऑल कर दिया, तो देखो नो फिलोसफर्स आर कंजर्वेटिव्स लिखा हुआ था, तो यहाँ पर नो का क्या किया गया, ऑल, फिलोसफर्स ऐसे का ऐसे ही रहा, आर बी ऐसे का ऐसे ही रहा, और कंजर्वेटिव्स को क्या कर दिया, नॉन कंजर्वेटिव्स, यानी जो हमारा प्रेडिकेट था उसको कर दिया कॉन्ट्राडिक्टरी। इस तरीके से आपको कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, ऑब्वर्जन हुआ है, जो ऑब्वर्जन था उसको दिया गया था यहाँ पर, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर option number two. Question number six, which of the following pairs shows an internet service and its corresponding protocol correctly matched. आपको ये बताना है ये जो चार यहाँ पर दिए गए हैं इनका जो प्रोटोकॉल है कौन कौन सा सही होगा। डब्ल्यू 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 का दिया हुआ है F T P, F T P की फुल फॉर्म होती है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ईमेल का प्रोटोकॉल दिया गया है एस एम टी पी यानी कि सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। उसके बाद ईमेल का दिया हुआ है एफ टी पी यानी कि फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ईमेल का जो प्रोटोकॉल होगा वो एस एम टी पी होगा या फिर ईमेल का प्रोटोकॉल एफ टी पी होगा। फोर्थ वन दिया गया है फाइल ट्रांसफ़र। फाइल ट्रांसफ़र का प्रोटोकॉल क्या होगा, एस एम टी पी होगा। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा सही है, सिर्फ एक चूज़ करना है आपको। देखो जो डब्ल्यू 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 होता है हमारा, वो होती है हमारी वेबसाइट से रिलेटेड, और उसका जो प्रोटोकॉल होता है वो एफ टी पी नहीं होता, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल नहीं होता। एफ टी पी हमारा प्रोटोकॉल होता है फाइल ट्रांसफ़र का, एफ टी पी। ओके, तो ये हो जाएगा गलत। ईमेल का जो प्रोटोकॉल होता है वो होता है एस एम टी पी, ये बिल्कुल सही बात है। तो ईमेल का एफ टी पी ये हो जाएगा गलत, क्योंकि एफ टी पी हमने देखा फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का, फाइल ट्रांसफ़र का होता है प्रोटोकॉल एफ टी पी। तो यहाँ पर आपका ईमेल वाला जो थर्ड ऑप्शन है वो भी गलत हो जाएगा, और फाइल ट्रांसफ़र का इन्होंने दिया है यहाँ पर एस एम टी पी, जो कि नहीं होगा, बल्कि क्या होना चाहिए था फोर्थ ऑप्शन में एफ टी पी होना चाहिए था। फाइल ट्रांसफ़र का प्रोटोकॉल क्या होना चाहिए था, एफ टी पी, तो ये भी गलत हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एक ऑप्शन सही है आपका ईमेल वाला। ईमेल का प्रोटोकॉल होता है एस एम टी पी यानी सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, और इसीलिए यहाँ पर आपका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, option number two will be the correct answer.
इसका सॉल्यूशन देख सकते हैं आप, जो एच टी टी पी होता है जिसकी फुल फॉर्म होती है, इसकी फुल फॉर्म भी काफ़ी बार एग्जाम में आपके पूछी जा चुकी है। Hyper text transfer protocol is the protocol use to transmit all data present on the world wide web. जो हमारी वेबसाइट होती है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, उसका प्रोटोकॉल होता है एच टी टी पी, और वहाँ पर क्या दिया गया था हमारा wrong. Second, the simple mail transfer protocol यानी कि S M T P is use for sending and receiving. Send करने के लिए और रिसीव करने के लिए ईमेल को कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होता है, एस एम टी पी, और वहाँ पर क्या दिया गया था, एफ टी पी, इसीलिए वो रॉन्ग था। जो थर्ड है हमारा एफ टी पी, जिसकी फुल फॉर्म होती है file transfer protocol is a network protocol for transmitting the files between computers over transmission, transmission control protocol. F T P है वो किसके लिए यूज़ होता है, फाइल्स को ट्रांसमिट करने के लिए। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको अब अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। आगे बढ़ते हैं अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन दिया गया है। फर्स्ट स्टेटमेंट कहता है there is an argument that the emergence of television audience has brought in more personalised and interactive communication and media culture. यानी फर्स्ट स्टेटमेंट कहता है, एक तर्क है, एक आर्ग्यूमेंट है कि टेलीविज़न श्रोताओं के आगमन से अधिक व्यक्तिपरक और संवादपरक संचार तथा मीडिया संस्कृति का प्रादुर्भाव हुआ है। यानी जो हमारा मीडिया है, जो हमारा टेलीविज़न ऑडियंस है, उसके आने की वजह से बहुत ज़्यादा पर्सनलाइज्ड एंड इंटरेक्टिव कम्युनिकेशन और मीडिया कल्चर को क्या मिला है, एक तरीके से प्रमोशन मिला है, उस वो बढ़ा है, उसका डेवलपमेंट हुआ है। सेकंड स्टेटमेंट कहता है within an integrated communication system messages do not acquire the elements of communicability and socialisation. देखो ये ऑप्शंस अगर आप ध्यान से नहीं पढ़ोगे ना तो आप कंफ्यूज हो सकते हो। इस तरह के स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस को देखकर घबराना नहीं है, बहुत अच्छे से उसको पढ़ना है, अपनी ज़ुबान में समझना है, उसके बाद आंसर करना है। जो सेकंड ऑप्शन है हमारा ये कह रहा है, कह रहा है यहाँ पर बात की गई है इंटीग्रेटेड कम्युनिकेशन सिस्टम की, यानी एकीकृत संचार प्रणाली की बात हो रही है। और लास्ट में क्या लिखा गया है कि messages do not acquire the elements of communicability and socialisation. अब देखो जहाँ पर इंटीग्रेटेड कम्युनिकेशन सिस्टम की बात हो रही है, जहाँ पर हम मल्टीपल चैनल्स, चैनल्स का यूज़ करते हैं कम्युनिकेशन प्रोसेस में, यानी कि इंटीग्रेटेड तरीके से हम कम्युनिकेट करते हैं, तो क्या वहाँ पर आपको लगता है कि कम्युनिकेबिलिटी नहीं होगी, वहाँ पर कोई कम्युनिकेशन नहीं होगा और सोशलाइजेशन भी नहीं होगा? तो ये चीज़ हो जाएगी बिल्कुल गलत, क्योंकि यहाँ इंटीग्रेटेड कम्युनिकेशन सिस्टम की बात हो रही है, तो इस चीज़ से आप कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन जो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा वो सही बात कह रहा है कि टेलीविज़न श्रोताओं के आने की वजह से बहुत ज़्यादा पर्सनलाइज्ड एंड इंटरेक्टिव कम्युनिकेशन और हमारे मीडिया कल्चर का डेवलपमेंट हुआ है, ये बिल्कुल सही बात है। तो स्टेटमेंट वन हो जाएगा हमारा करेक्ट और स्टेटमेंट टू हो जाएगा फॉल्स, यानी ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर, और ऑप्शन नंबर थ्री हमारा यहाँ पर सही आंसर है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
साइंटिफिक रिसर्च इज, वैज्ञानिक शोध है, वैज्ञानिक शोध क्या है? डेटा ड्राइवन, रेप्लिकेबल, वेरीफिएबल या फिर सब्जेक्टिव। इसमें आपको मल्टीपल ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से कौन-कौन सा आएगा साइंटिफिक रिसर्च के अंदर। साइंटिफिक रिसर्च डेटा ड्राइवन होती है, देखो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि साइंटिफिक रिसर्च में आपको डेटा कलेक्ट करना होता है, उसको एनालाइज करना होता है, उसको इंटरप्रेट करना होता है, सारी चीज़ें करनी होती हैं और उसके बाद रिजल्ट अपने देने होते हैं, फाइंडिंग्स देनी होती हैं। तो डेटा ड्राइवन भी है, रेप्लिकेबल भी है, रेप्लिकेट भी किया जा सकता है इसको आगे, और वेरीफिएबल भी है क्योंकि वेरीफाई भी करना पड़ता है आपको, जो भी चीज़ें आपने बनाई हैं, हाइपोथेसिस बनाई है, सारी चीज़ों को आपको वेरीफाई करना होता है। बट क्या आपको ऐसा लगता है कि साइंटिफिक रिसर्च की बात हो रही है तो यहाँ पर सब्जेक्टिविटी होगी? बिल्कुल नहीं, बल्कि यहाँ पर क्या होना चाहिए था, ऑब्जेक्टिविटी, क्योंकि साइंटिफिक रिसर्च में हमारे सब्जेक्टिविटी नहीं होती है बल्कि ऑब्जेक्टिविटी होती है। तो डी नहीं होगा, आंसर क्या होगा, A B C. A B C कहाँ लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर वन में लिखा हुआ है, और इसीलिए हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा option number one. I hope you understand. अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स यानी C F C S important green house gases. जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है वो इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैसेस हैं। अब उनकी ये कैरेक्टरिस्टिक्स दी गई हैं, इनमें से आपको बताना है कौन-कौन सी कैरेक्टरिस्टिक होंगी क्लोरोफ्लोरोकार्बन की। टॉक्सिक, क्या ये विषाक्त होती हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो कि हमारी ग्रीन हाउस गैसेस हैं? ये वेपराइज हो, हो जाती हैं जस्ट बिलो रूम टेम्परेचर, यानी कमरे के तापमान से नीचे तापमान पर ये वाष्पित हो जाती हैं, यानी भाप बन जाती हैं। या ये होगा आर फ्लेमेबल, क्या ये ज्वलनशील होती हैं, क्या ये बहुत ज़्यादा स्टेबल होती हैं, या फिर ये डेस्ट्रॉय कर देती हैं हमारी ओजोन को, यानी जो ओजोन लेयर है हमारी उसको डेस्ट्रॉय कर देती हैं। तो देखो क्योंकि ग्रीन हाउस गैसेस की बात हो रही है तो ई वाला ऑप्शन तो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा और वन और टू तो खुद ही कट जाएंगे क्योंकि ई वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है, डेस्ट्रॉय करती हैं green house gases ozone layer को। अब बी डी ई होगा या फिर सी डी ई होगा, तो देखो ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है ये टॉक्सिक नहीं होती और ना ही ये ज्वलनशील होती है, ना तो ए होगा और ना ही सी होगा, हमारा सिर्फ और सिर्फ B D E correct answer होगा, क्योंकि ये वेपराइज भी हो जाती हैं कमरे के तापमान से नीचे के तापमान पर, ये बहुत ज़्यादा स्टेबल भी होती हैं और ओजोन को तो नष्ट करती ही हैं। तो आंसर होगा हमारा यहाँ पर बी डी ई। ए और सी कट हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे और बी डी ई हमारे सही आंसर हो जाएंगे और ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा यहाँ बिल्कुल correct answer. Question number ten, statement based question है।
फर्स्ट स्टेटमेंट कहता है online surveys are very useful because internet users always constitute an unbiased sample of the population. यानी कि जो ऑनलाइन सर्वे होते हैं वो बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। क्यों? क्योंकि इंटरनेट जो प्रयोक्ता हैं, जो इंटरनेट को प्रयोग कर रहे हैं, वो हमेशा समष्टि के एक निष्पक्ष प्रतिदर्श को संगठित करते हैं। क्या ऐसा होता है कि ऑनलाइन जो सर्वेज होते हैं वो इसलिए यूज़फुल होते हैं क्योंकि जो ऑनलाइन सर्वे पर जो आंसर करने वाले या जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो बिल्कुल अनबायस होते हैं। सेकंड स्टेटमेंट कहता है a convenience sampling is one that is simply available to the researcher by virtue of its accessibility. तो देखो ध्यान से इन स्टेटमेंट को पढ़ो। जो सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है वो कन्वीनियंस सैम्पलिंग की बात कह रहा है। कन्वीनियंस सैम्पलिंग, सैम्पलिंग के टाइप्स में हमने सारे टाइप्स पढ़े थे सैम्पलिंग के, प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग भी और नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग भी। और उसमें हमने जो कन्वीनियंस सैम्पलिंग पढ़ा था वो किसका पार्ट था? नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग का, यानी जिसमें सबके आने के चांसेस नहीं होते हैं। कन्वीनियंस सैम्पलिंग का मतलब होता है कि अपनी सुविधा के अनुसार अपने सैंपल को सेलेक्ट करना, किसके द्वारा? रिसर्चर के द्वारा। तो जो चीज़ें आसानी से उपलब्ध होती हैं, आ-, आसानी से एक्सेसिबल होती हैं, उनको चुनता है रिसर्चर अपनी रिसर्च के लिए। तो सेकंड स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन जो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि ऑनलाइन सर्वेज इसलिए यूज़फुल हैं क्योंकि जो इंटरनेट यूज़र्स होते हैं वो हमेशा अनबायस सैंपल होते हैं पॉपुलेशन का, तो ऐसा नहीं है। आप किस बेस पर ऐसा कह सकते हो कि ऑनलाइन सर्वे पर जितने भी आपने अपना सैंपल चुना है वो अनबायस ही होंगे? हैं तो वो लोग ही, पीपल ही हैं, तो वहाँ बायसनेस हो सकती है। ऐसा नहीं है कि जो ऑनलाइन इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं वो पूरी तरीके से अनबायस होंगे। अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप देते हो तो वहाँ पर बायसनेस हो सकती है, और भी बहुत सारी वजह हो सकती हैं। इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा रॉन्ग और स्टेटमेंट टू हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट, और ऑप्शन नंबर वन यानी statement one is incorrect and statement two is correct, four option हो जाएगा हमारा correct answer. No one has shown that Mars was not created by the aliens, therefore Mars is actually created by the aliens. Which fallacy is involved in the above statement? मतलब किसी ने ये नहीं दिखलाया है कि मंगल ग्रह परग्रहियों द्वारा निर्मित नहीं किया गया था और इसीलिए मंगल ग्रह वास्तव में परग्रहियों द्वारा निर्मित किया गया है। इसमें कौन सी फैलेसी होगी? यानी किसी ने भी आज तक ये शोन नहीं किया कि मार्स जो है, जो हमारा मंगल ग्रह है, वो एलियंस ने नहीं बनाया था और इसीलिए एक्चुअली में जो मार्स बनाया गया था वो एलियंस के द्वारा बनाया गया था। अगर हम इस तरह का कोई स्टेटमेंट बोलते हैं तो यहाँ पर हम एक त्रुटि कर रहे हैं। त्रुटि को हम इंग्लिश में कहते हैं फैलेसी। Logical Reasoning में हम इंग्लिश में, Logical Reasoning में हम गलतियों को या त्रुटि को क्या कहते हैं? फैलेसी। अब यहाँ पर फैलेसी होगी red herring fallacy, hasty generalisation होगा, अपील टू इग्नोरेंस होगा या फिर बेगिंग दी क्वेश्चन होगा।
तो फैलेसी को भी मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था। अगर आप मेरी रेगुलर क्लासेस ले रहे हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको देखते ही पता चल गया होगा कि कोई भी ये प्रूव नहीं कर सकता कि मार्स एलियन ने नहीं बनाया, और इसलिए हम ये कंक्लूजन दे रहे हैं कि इसीलिए मार्स एलियन के द्वारा बनाया गया। तो यहाँ पर हम कोई किसी चीज़ का जनरलाइजेशन नहीं कर रहे हैं, हम किसी बात को जनरलाइज नहीं कर रहे सब पर, ठीक है। रेड हेरिंग भी नहीं है, हम यहाँ पर ध्यान भटकाने की भी कोशिश नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ पर हम एक सच्चाई को इग्नोर कर रहे हैं। हम यहाँ पर इग्नोर कर रहे हैं किस चीज़ को, कि कोई नहीं साबित कर सकता कि मार्स एलियन ने नहीं बनाया, और इसीलिए हम कह रहे हैं इसीलिए मार्स एलियन ने बनाया है। जैसे कि गॉड कोई भी साबित नहीं कर सकता गॉड नहीं है, इसीलिए हम सभी मानते हैं कि गॉड है, ईश्वर है। ये भी किसका एग्जाम्पल होगा, आपके अपील टू इग्नोरेंस का एग्जाम्पल होगा, जो कि पूछा भी गया है एग्जाम में। और यहाँ सही आंसर आपका क्या होगा, अपील टू इग्नोरेंस, क्योंकि आप एक चीज़ को इग्नोर कर रहे हो और दूसरी चीज़ को सच मान रहे हो। मतलब आप सच को सच प्रूव नहीं कर सकते, इसीलिए आप उसे झूठ मान रहे हो, यानी आप इग्नोर कर रहे हो। तो अपील टू इग्नोरेंस, इसका कीवर्ड क्या है, इग्नोर, जहाँ पर आप इग्नोर करते हो सच्चाई को। तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। फर्स्ट स्टेटमेंट कहता है the W W W is the largest computer network in the world with millions of computer connected to each other. जो हमारा डब्ल्यू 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 है वो लार्जेस्ट कंप्यूटर नेटवर्क है दुनिया में, और जिसमें मिलियंस ऑफ कंप्यूटर कनेक्टेड हैं आपस में। क्या ये सही बात है? स्टेटमेंट टू कहता है web pages are stored on web servers. जो वेब पेजेस हैं वो वेब सर्वर पर स्टोर रहते हैं, which are always connected to the internet, जो कि हमेशा इंटरनेट से कनेक्ट रहते हैं, सो that ताकि people can view their pages 24 hours a day, ताकि लोग 24 घंटे उनको आराम से देख सकें। यानी कि जो वेब पेजेस हैं वो वेब सर्वर पर हमेशा अवेलेबल रहते हैं, आप लोग कभी भी जाकर उनको देख सकते हो, पढ़ सकते हो। तो अगर आप इनको ध्यान से देखो तो जो हमारा स्टेटमेंट टू है वो बिल्कुल सही बात कह रहा है, क्योंकि वेब पेजेस पर आप कोई वेबसाइट ऑन करते हो तो चाहे आप रात के दो बजे, रात के तीन बजे या फिर दोपहर में कभी भी आप उसको ऑन कर लो, हमेशा वो वर्क करेगी और हमेशा आपको रिजल्ट शो हो जाएगा जो भी आप देखना चाहते हो। तो वेब पेजेस हमेशा twenty four into seven basis पर आप जाकर व्यू कर सकते हो, सही बात है। लेकिन जो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि डब्ल्यू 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 विश्व का व्यापकतम कंप्यूटर नेटवर्क है, तो आपको पता है कि डब्ल्यू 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 हमारा लार्जेस्ट कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है, बल्कि डब्ल्यू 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 क्या होता है, वेबसाइट होता है, कंप्यूटर नेटवर्क नहीं होता है। और स्टेटमेंट वन हो जाएगा हमारा इनकरेक्ट और स्टेटमेंट टू हो जाएगा करेक्ट, और आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि हमारा स्टेटमेंट वन बिल्कुल गलत है और स्टेटमेंट टू बिल्कुल सही बात कह रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है और ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ना आज के, अगर आप लोगों ने पेपर दिया था तो ये जो लॉ लॉ वाला जो पेपर हुआ था आपका जून में, उससे लिए गए हैं आज के जितने भी क्वेश्चंस हैं। तो जिन बच्चों का लॉ का एग्ज़ाम था, जिन्होंने जून वाला एग्ज़ाम दिया है, वो इन क्वेश्चंस को देखकर पहचान गए होंगे। ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पर स्टेटमेंट वन कहता है, according to Vygotsky learning occurs through social interaction and collaboration. Vygotsky के अनुसार अधिगम सामाजिक अन्योन्य क्रिया और सहयोग के द्वारा घटित होता है। क्या ये सही बात है? स्टेटमेंट टू कहता है, according to Vygotsky scaffolding involves providing the student with all of the answers and solutions to a problem. Vygotsky के अनुसार स्कैफोल्डिंग में, स्कैफोल्डिंग जो एक प्रक्रिया है उसमें विद्यार्थियों को किसी समस्या के सभी उत्तर और समाधान प्रदान करना शामिल है। क्या स्कैफोल्डिंग में ये किया जाता है कि स्टूडेंट को सारे ही आंसर दिए जाते हैं किसी भी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के? क्या ऐसा होता है? तो अगर आप लोगों ने वाइगोत्स्की की थ्योरी पढ़ी है तो आपको पता होगा कि जो वाइगोत्स्की हैं, जो सो जो सोशल लर्निंग से रिलेटेड हैं, उन्होंने क्या कहा था कि लर्निंग हमारी होती है सोशल इंटरेक्शन एंड कोलेब्रेशन के थ्रू। बिल्कुल सही बात है। और जो हमारे स्टेटमेंट टू कहता है कि स्कैफोल्डिंग का मतलब है कि बच्चों को क्वेश्चंस के आंसर या प्रॉब्लम के सॉल्यूशन प्रदान करने को हम स्कैफोल्डिंग कहते हैं। ऐसा नहीं है, क्योंकि स्कैफोल्डिंग का मतलब मैंने आपको समझाया था। स्कैफोल्डिंग क्या होता है? स्कैफोल्डिंग होता है टेम्परेरी स्ट्रक्चर ऑफ हेल्प। अगर कोई बच्चा खुद यहाँ तक, इस दायरे तक सीख सकता है, ये कोई चाइल्ड है, इसकी खुद की कैपेसिटी है यहाँ तक सीखने की, बट अगर कोई और इसकी हेल्प करे तो ये इस दायरे तक सीखने की कैपेसिटी भी रखता है। यहाँ तक ये खुद सीख सकता है, लेकिन इस दायरे तक ये किसी की हेल्प से सीख सकता है। तो ये जो दायरा होता है यहाँ से यहाँ तक का, इसको हम कहते हैं ZPD यानी जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। और इस बच्चे के इस दायरे से यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए जो इसको हेल्प करता है उसको हम कहते हैं MKO यानी मोर नॉलेजेबल अदर। ये दायरा क्या कहलाएगा? ZPD यानी जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। और यहाँ से यहाँ तक पहुँचाने में जो मदद करेगा उसको हम कहेंगे MKO यानी मोर नॉलेजेबल अदर। और जो ये हेल्प की गई मोर नॉलेजेबल अदर के द्वारा जो हेल्प की गई उसको हम कहते हैं स्कैफोल्डिंग यानी टेम्परेरी स्ट्रक्चर ऑफ हेल्प। ऐसी हेल्प जो कि एक बच्चे को एक स्टेज से डेवलपमेंट की दूसरी स्टेज तक पहुंचा देती है। जैसे कि आप बचपन में साइकिल चलाते हो तो आपके पापा आपकी हेल्प करते हैं, पीछे से साइकिल पकड़ लेते हैं, आपकी कैपेसिटी है, आप पूरी परफेक्ट तरीके से साइकिल चलाना सीख सकते हो, लेकिन आपको थोड़ा से सहारे की ज़रूरत पड़ेगी। और जो सहारा लगा रहे हैं आपके पापा वो क्या कहलाएंगे? मोर नॉलेजेबल अदर। जो उन्होंने हेल्प की, टेम्परेरी स्ट्रक्चर ऑफ हेल्प, वो क्या कहलाएगा? स्कैफोल्डिंग। तो यहाँ पर हमारा जो स्टेटमेंट टू है वो रॉन्ग हो जाएगा, स्टेटमेंट वन है वो करेक्ट हो जाएगा और आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन थ्री, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Identify the advantages of open ended questions in survey research. यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि सर्वे रिसर्च में जो ओपन एंडेड क्वेश्चंस होंगे उनका क्या क्या एडवांटेज होगा।
Respondents can answer in their own terms, यानी कि जो ओपन एंडेड क्वेश्चंस होंगे तो उसमें जो रिस्पोंडेंट्स हैं, जो रिस्पॉन्स करने वाले हैं, वो अपने तरीके से, उत्तरदाता अपने स्वयं के पदों में उत्तर दे सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग उत्तर दे सकते हैं। सेकंड कहता है they can be quickly administered by the interviewer, कि वो क्विकली एडमिनिस्टर किए जा सकते हैं, शीघ्रता से एडमिनिस्टर किए जा सकते हैं, किसके द्वारा? साक्षात्कार साक्षात्कारकर्ता के द्वारा, यानी इंटरव्यूअर के द्वारा। थर्ड कहता है they allow unusual responses to be derived, यानी वो सामान्य उत्तर उत्तरों के व्युत्पन्न करने की अनुमति देते हैं। They allows unusual responses to be arrive to be derived, ऐसा भी होता है। तो देखो जो हमारे ओपन एंडेड क्वेश्चंस होंगे, क्लोज एंडेड क्वेश्चन का मतलब क्या होता है और ओपन एंडेड क्वेश्चन का क्या मतलब होता है। क्लोज एंडेड क्वेश्चंस वो होते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको ट्रू और फॉल्स में आंसर देना होता है, या फिर आपको चार ऑप्शन दिए जाते हैं और उसमें आपको एक ऑप्शन मार्क करना होता है, जैसे कि हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। वो क्या होते हैं? क्लोज एंडेड क्वेश्चंस। और ओपन एंडेड क्वेश्चंस क्या होते हैं कि अगर आपको मैं कहूँ कि गांधी जी की कैरेक्टरिस्टिक्स बताइए, तो वो क्या होगा, आप अपने अकॉर्डिंग जितना चाहें लिख सकते हो, वो क्या होगा? ओपन एंडेड क्वेश्चंस। और अगर मैं कहती हूँ कि गांधी जी की डेट ऑफ बर्थ बताइए, तो अगर मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ डेट ऑफ बर्थ पूछती हूँ गांधी जी की, तो वो क्या होगा? Close ended question. Open ended में क्या होगा, अगर मैं गांधी जी के बारे में आपसे कहती हूँ कि थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए, उनके बारे में ऐसे लिखिए, वो क्या होंगे? ओपन एंडेड क्वेश्चंस के अपने विचार व्यक्त कीजिए। तो देखो अपने तरीके से रिस्पोंडेंट्स आंसर कर सकते हैं ओपन एंडेड क्वेश्चन में, क्योंकि आपको मौका दिया जा रहा है, आपसे कहा जा रहा है कि आप अपने अकॉर्डिंग अपने विचार व्यक्त कीजिए, ठीक है। तो ए भी सही हो जाएगा, लेकिन जो सेकंड ऑप्शन लिख रहा है they can be quickly administered, अगर कोई ओपन एंडेड क्वेश्चन है उसको एकदम से इंटरव्यूअर के द्वारा एडमिनिस्टर नहीं किया जा सकता, तो ये जो सेकंड ऑप्शन है ये बस हमारा गलत हो जाएगा और ए और सी हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि ए और सी में बिल्कुल सही बात की गई है, लेकिन बी वाला थोड़ा गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन थ्री यहाँ सही हो जाएगा, ए एंड सी ओनली। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, Identify the correct order of the words A, मतलब यहाँ पर ये क्या है, देखो ये फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया था आपको एग्जाम में, और यहाँ पर ये चार ऑप्शन दिए गए थे। अब इन चार ऑप्शंस को, ये जो चार ब्लैंक दिए गए हैं वन टू थ्री फोर, इन चारों में आपको फिट करना है और उसके बाद बताना है कि पहले क्या आएगा, पहले ए वाला आएगा, फिर डी आएगा, फिर बी आएगा या सी आएगा, किस तरीके से ये अरेंज होंगे। इनका अरेंजमेंट ये दिया गया है, इसमें से आपको चूज़ करना है कौन सा अरेंजमेंट सही होगा। तो देखो ध्यान से इसको पढ़ना, कंफ्यूज नहीं होना। फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है illegal access to a computer system is known as. एक सेंटेंस की तरह टुकड़ों में हम इसको करेंगे, अगर आप टुकड़ों में करते हो तो आपका आंसर सही होगा। यहाँ पर यह कहा गया है कि कंप्यूटर सिस्टम में अगर अनाधिकृत अधिगम को किस रूप में जाना जाता है, कंप्यूटर सिस्टम में अगर कोई अननोन एक्सेस कर लेता है इलीगली तो उसको हम क्या कहते हैं।
अगर आपके कंप्यूटर सिस्टम में इलीगली अगर कोई एक्सेस कर लेता है, आपका सारा डेटा चुरा लेता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, आप सभी जानते हो, उसको हम कहते हैं हैकिंग। तो सबसे पहले आएगा हमारा बी, इसीलिए फर्स्ट वाला और फोर्थ वाला कट जाएगा, सिर्फ हमारे पास दो बचेंगे, क्योंकि टू एंड थ्री में लिखा हुआ है बी ए डी सी, थ्री में लिखा हुआ है बी डी ए सी, तो बी तो हो जाएगा फर्स्ट, यहाँ पर आपका क्या आएगा बी, हैकिंग। उसके बाद ब्लैंक देने के बाद लिखा हुआ है are programs that self replicate and are design to disrupt computer system. ऐसे प्रोग्राम जो खुद को रेप्लिकेट कर लेते हैं, सेल्फ रेप्लिकेट हो जाते हैं, और वो डिज़ाइन ही इसलिए किए जाते हैं ताकि कंप्यूटर सिस्टम को बर्बाद कर सकें, ख़राब कर सकें। तो आपका पता, आपको पता है जैसे कि हमारे अंदर वायरस आ जाता है और हमारी तबीयत ख़राब कर देता है, ऐसे ही कंप्यूटर में भी अगर वायरस आ जाए तो वो सारे कंप्यूटर को ख़राब कर देता है, बर्बाद कर देता है। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वायरसेस। तो पहले आएगा बी, फिर उसके बाद आएगा डी, और आंसर हमें मिल गया ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद देखो जो थर्ड वाला है हमारा, ब्लैंक देने के बाद लिखा हुआ है is where a user is, one second, is where a user is sent legitimate looking emails as soon as the email is opened and the recipient clicks on the embedded link, they are sent to fake website. मतलब यहाँ पर ये कहा गया है कि आपको उसके बारे में बताना है कि ईमेल में ऐसा क्या होता है जिसको जब ओपन करता है, जिसको रिसीव हुआ ईमेल, जब वो उसको ओपन करता है तो वो किसी अलग ही फेक वेबसाइट पर पहुंच जाता है। तो ईमेल से रिलेटेड है और ईमेल से रिलेटेड हमारा उसको हम क्या कहते हैं, फिशिंग। ओके, हैकिंग हमारा हो गया और हमारा वायरसेस भी हो गया, ये हो गया हमारा फिशिंग। लास्ट वाला बचा, लास्ट वाला में हमारा आ जाएगा स्पाईवेयर। पढ़ लेते हैं एक बार, लास्ट वाला जो सेंटेंस है उसको भी एक बार देख लेते हैं। Software that monitors key presses on a user's keyboard and relays the information back to the person who sent the software is known as, यानी ऐसा सॉफ्टवेयर जो कि मॉनिटर करता है, जो भी आप की प्रेस करते हो, जो भी आप कीज़ को दबाते हो अपने कीबोर्ड में, उन सारी चीज़ों को वो मॉनिटर करता है और उसके बाद जिसने वो सॉफ्टवेयर बनाया है उसको आपको आपकी सारी जानकारी दे देता है। तो एक तरीके से आपकी जासूसी की जा रही है कि आप क्या चीज़ टाइप कर रहे हो, क्या चीज़ किस बटन पर आप क्लिक कर रहे हो, तो आपकी एक तरीके से जासूसी की जा रही है। जासूसी को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, स्पाई। ठीक है, जासूस को हम क्या कहते हैं, स्पाई, और उस सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं हम, उसी से बना है स्पाईवेयर। तो जो लास्ट वाला है वो हो जाएगा आपका स्पाईवेयर और आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री। तो आप पहले टुकड़ों में तोड़ लीजिए और उसके बाद सॉल्व कीजिए, आपका आंसर सही होगा। ये थे आज के सारे क्वेश्चंस। ये सारे क्वेश्चंस आपके लॉ का जो पेपर हुआ था जून में उससे रिलेटेड थे। आई होप आपको आज के सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। अगर आप लोगों को आज की क्लास थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much and take care.